रहने वाले पहलवान अमित ने अनिक खिलाडियों को पच्छार कर शरुख लासिक 2020 दिन सिल्वर्ब और दोकास से मेडर हासिल किये उनकी सफरता को लेकर उनकी परिवार और दोस्तों ने उनका जोड़दार स्वागत किया पहलवान अमित के पारे में आपको पता दे कि वर्ष 2010 में बाहरवीं करने के बाद उनका परिवार उनको हमेशा से ही पहलवान की रूप में देखना चाहता था जिसके बाद गुरवार राजकुमार गोस्वामी ने उन्हें अखाडे में कुष्टी के दाव पीच सिखाएं वर्ष 2010 में इंटर कॉलेज रेसलिंग टूनमेंट में गोल मेडल 2011 में गोल 2012 में कासे मेडल जीता नेपाल में स्ट्रेंट लिफ्टिंग इंटर नाशनल चैंप टेंशिप ने गोल मेडल उसके बाद वो लगातार नाशनल और इंटर नाशनल लेवल पर 50 से ज्यादा मेडल जीत चुके हैं और अपहाली में उनके द्वारा जीते गए मेडल को लेकर परिवार और सभी दोस्तों में खुर्शी की लहर देखी गई अमित मों बताया कि आगे भी वो खुदेश का